Welcome to exam Tak. आज है 18 दिसंबर और 18 दिसंबर 2021 के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो आप लोग इस कंप्लीट वीडियो को एंड तक जरूर से देखिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है आज का वीडियो। और ये है हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को जो है किस देश का सर्वोच्च सम्मान, यहाँ पर इस सर्वोच्च सम्मान का नाम आप लोग देख लीजिए, गदग पेल गी खोरलो। ये इनकी लैंग्वेज में है, हो सकता है मैंने सही नाम नहीं बोला है बट नाम एक्चुअल में यही है। और ये अवार्ड जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन मैं आपको बता दूं, नाम भले ही आप लोग ना याद कर पाओ, क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है कि एग्जाम में पूछा जाएगा। और ये भूटान तो सबको याद ही रहेगा, जी हाँ बिल्कुल, ये है भूटान का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड। जिस तरह से हमारा जो है भारत रत्न अवार्ड है, भूटान का ये भारत रत्न है और इनका जो है भूटान रत्न है। और ये भूटान रत्न अभी जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को देने का अनाउंसमेंट हुआ है। कल ही 17 दिसंबर को ये पीएमओ भूटान ने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर ये जानकारी दी है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नरेंद्र मोदी जी को ये अवार्ड मिला है। लास्ट टाइम उनको जो है यूएस में मिला था 2020 में लीजन ऑफ मेरिट, जो कि यूएस का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड था। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट याद रखना आपको। इस अवार्ड का नाम जो है थोड़ा सा मैं सही नहीं बोल पा रहा हूँ, अगर आप में से किसी को पता है तो ज़रूर से कमेंट लिखिए, अदरवाइज आपको क्या याद रखना है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि रिसेंटली नरेंद्र मोदी जी को भूटान का हाईएस्ट अवार्ड मिला है, ये जरूर से याद रखना, भूटान देश जरूर याद रखना। बाकी नरेंद्र मोदी जी को 19, 18 इन टाइम में जो है बहुत सारे देशों, चाहे वो सऊदी अरेबिया हो, यूएई हो, अफगानिस्तान हो, इन सभी देशों ने अपने हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड दिए हैं, बट वो अब Current Affairs का हिस्सा नहीं रहे। 2018-19 की बात हो गई है। तो रिसेंटली 2021 में तो ये पहली बार मिला और 2020 में यूएसए की तरफ से मिला था। दो अवार्ड आपको थोड़े से याद रखने हैं और इस अवार्ड का नाम ये है गदग पेल गी खोरलो। तो अवार्ड का नाम उसको भूल जाइए, लेकिन आप लोग भूटान जरूर से याद रखना। भूटान के बारे में कुछ मैं आपको बातें बता देता हूँ। भूटान भारत के तीन राज्यों के साथ सीमा साझा करता है, इंपॉर्टेंट है तीनों राज्य। कौन सा है? सिक्किम राज्य है, फिर मिलेगा आपको वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल भी है, हाँ बिल्कुल है, और आसाम भी है और अरुणाचल प्रदेश भी है। सॉरी, तो चार स्टेट हो गए टोटल, ठीक है ना। तो चार स्टेट टोटल हो गए। मैप से अगर आप लोग देखेंगे चार स्टेट भूटान के साथ सीमा साझा करते हैं। और भारत के सभी पड़ोसी देशों के बारे में मैंने डिटेल EXAM TAK की वेबसाइट पर डाल रखी है, आप लोग जहां पर जाकर जरूर से देखिएगा। ये है भूटान के प्राइम मिनिस्टर एंड ये है हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी। इनके बारे में अगर डिटेल बताई के जाए तो लोटे त्सेरिंग जो है ये भूटान के प्रधानमंत्री है। हालांकि भूटान में मोनार्की भी है, यानी कि भूटान के राष्ट्रपति नहीं होते हैं, भूटान में राजा होते हैं, बट ये प्रधानमंत्री जी का नाम जरूर याद रखना, लोटे त्सेरिंग है। और भूटान की करेंसी है भूटानी गुलत्रुम, गुलत्रुम करेंसी है और थिम्पू है कैपिटल।
भूटान जो है ना वो नेट जीरो कार्बन वाला देश है, ठीक है, आपको पता होना चाहिए। नेट जीरो कार्बन से भी मतलब नेगेटिव में है, कार्बन जो है सिंक ज़्यादा करता है, प्रोड्यूस बिल्कुल भी ना के बराबर करता है, या जितना करता है उससे ज़्यादा जो है ये सोख लेता है कार्बन को। तो भूटान काफ़ी एनवायरनमेंट फ्रेंडली देश है और भारत का काफ़ी अच्छा पड़ोसी देश है, आपको याद रखना है। ये सब भूटान के बारे में जरूर से बातें याद रखनी है। भूटान अगर बात की जाए तो आपको सार्क का मेंबर मिलेगा, साथ में बिमस्टेक का भी मेंबर मिलेगा। ये दो ग्रुप का जो है भूटान यहाँ पर है मेंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है? 16 दिसंबर 2021 को किस देश का विजय दिवस मनाया गया? भारत का एक और पड़ोसी देश, गर्व की बात है इस देश का विजय दिवस। ये जो है ना भारत के अलावा शायद एकमात्र देश है, जहाँ तक मुझे अभी याद आ रहा है शायद, और शायद क्या हंड्रेड परसेंट कि भारत के अलावा ये ऐसा एकमात्र देश है जिसका विजय दिवस हो, जिसका जो स्वतंत्रता दिवस है ये भारत में भी जो है काफ़ी गर्व से मनाया जाता है। भारत सरकार इसको बहुत हाईलाइट करती है बिकॉज बांग्लादेश को आज़ादी ही भारत के कारण मिली थी। आपको पता होगा भारत ने युद्ध लड़ा था, तीन दिसंबर से ये युद्ध स्टार्ट होता 1971 में, जब इंदिरा गांधी जी प्रधानमंत्री जी थी। जनरल मानेकशॉ शायद उस समय हमारे आर्मी चीफ थे, और 16 दिसंबर 13 दिन तक ये युद्ध चला था। 16 दिसंबर को फाइनली तिरानवे हजार की सेना के साथ जो है पाकिस्तानी कमांडर ने जो है सरेंडर कर दिया था इंडियन आर्मी के साथ में इन द ढाका, और उसके बाद बांग्लादेश बन गया था एक आज़ाद देश। मैंने आपको बताया था कि भारत ने जो है छः, सोलह से छः दिन, मतलब जो है दस दिन पहले ही छः दिसंबर को ही जो है भारत ने बांग्लादेश को एक स्वतंत्र देश के रूप में मान्यता दे दी थी। जी हाँ बिल्कुल, युद्ध के तीन दिन बाद ही, और भारत पहला देश बना था ऐसा करने वाला, क्योंकि उस समय वॉर चल ही रहा था। तो उस दिन जो है भारत और बांग्लादेश मैत्री दिवस भी मनाते हैं, लेकिन बांग्लादेश में ऑफिशियल रूप से विजय दिवस जो है ये मनाते हैं। अगर बात की जाए सोलह दिसंबर को, सोलह दिसंबर 2021 को, और इस साल तो स्पेशली है इनका, क्योंकि पचासवां जो है ये विजय दिवस है, मतलब पचास वर्ष कंप्लीट हो चुके हैं इनकी आज़ादी को, तो काफ़ी प्राउड मोमेंट है। मतलब ये जो पचासवां है विजय दिवस, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। 1971 से जो है 2021 तक की बांग्लादेश की जर्नी रही है एज अ कंट्री। उससे पहले ये पूर्वी पाकिस्तान के रूप में जाना जाता था। ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। बांग्लादेश के बारे में अगर बात की जाए तो ढाका मिलेगी यहाँ पर आपको कैपिटल, टका है करेंसी, इंपॉर्टेंट याद रखना, टका करेंसी है। अब्दुल हामिद वर्तमान में यहाँ के राष्ट्रपति है, एंड शेख हसीना जो है वो है अगर बात की जाए तो प्रधानमंत्री बांग्लादेश की। बांग्लादेश की संसद को क्या कहते हैं? जातीय सभा कहते हैं बांग्लादेश की संसद को। ये जातीय सभा भी आपको नाम याद होना चाहिए। इसके अलावा बांग्लादेश भारत के साथ चार हजार छिन्नू किलोमीटर की सर्वाधिक लंबी सीमा जो है ये साझा करता है। अगर बात की जाए इंडिया एंड बांग्लादेश, ये भी आपको थोड़ा सा जरूर से याद रखना। भारत और बांग्लादेश में विश्व का सबसे बड़ा जो डेल्टा है सुंदरबन का डेल्टा, वो भी कहाँ पर स्थित है? इन दोनों ही देशों में स्थित है।
अच्छा, अगर बात की जाए यहाँ पर गंगा नदी जब बांग्लादेश में प्रवेश करती है तो उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं पद्मा। और जब अगर बात की जाए ब्रह्मपुत्र रिवर जो है बांग्लादेश में एंटर करते हैं तब उसको क्या कहते हैं? जमुना कहते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि गंगा को बांग्लादेश में पद्मा कहते हैं जबकि ब्रह्मपुत्र को जमुना कहते हैं। जब ये जमुना एंड पद्मा मिल जाती है ना, तब इन दोनों नदियों का जो है संयुक्त नाम हो जाता है मेघना। तो तीनों नाम याद रखने हैं सीक्वेंस में कि गंगा यहाँ से आती है पद्मा, यहाँ से आती है जमुना, जब मिल जाती है तो कहलाती है मेघना, और यही डेल्टा क्रिएट करती है। और इस तरफ जो है एक और, जैसे गंगा रिवर जब इंडिया से जाती है, कभी मैं आपको मैप से जो है EXAM TAK 2.0 पर नदियाँ सभी के सभी पढ़ाऊंगा तब मैं आपको बताऊंगा। तो रिवर जब जाती है ना तो गंगा रिवर दो भागों में स्प्लिट हो जाती है। एक तो इस तरफ आ जाती है जिसको हुगली रिवर भी कहता है, ठीक है। हुगली रिवर कोई अलग से नहीं है, ये गंगा रिवर का ही पार्ट है जहाँ पर कोलकाता स्थित है। तो ये एक तो इस तरफ आ जाती है और एक जाती है फरक्का, यहाँ पर स्थित है फरक्का डैम वगैरह, और उसके बाद ये बांग्लादेश में जाती है एक पार्ट। तो इस तरह से कुछ है। बाकी आपको बांग्लादेश का विजय दिवस याद रखना, 16 दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में स्थित है अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य जिसको इको सेंसिटिव जोन घोषित किया है? ये अगर बात की जाए बहुत ही इंपॉर्टेंट है एंड ये है उत्तराखंड में स्थित अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य। तो अस्कोट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपको याद रखना किस राज्य में? उत्तराखंड में, जिसको अभी पर्यावरण मंत्रालय ने, पर्यावरण मंत्री कौन है बाय द वे अभी, तो भूपेंद्र यादव है। आपको पूरा कैबिनेट याद होना चाहिए, छोटे मोटे एग्जाम में कैबिनेट मंत्रालय से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मैंने बाय द वे इन पे वीडियो बनाया रखा है, तो वीडियो भी जरूर से देखना। EXAM TAK की वेबसाइट पर भी आपको आर्टिकल मिल जाएगा। तो भूपेंद्र यादव जो है ना ये पर्यावरण मंत्री है और पर्यावरण मंत्रालय ने अभी जो है अस्कोट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर कर लिया है। इसके आसपास के लगभग पूरे एरिया को, जहां पर ये जो है हिरणों को जो है संरक्षित करने के लिए इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को बनाया गया था। ये आपको थोड़ा सा याद रखना है। उत्तराखंड की बात कर लेते हैं। उत्तराखंड के सीएम कौन है? पुष्कर सिंह धामी जो उत्तराखंड के सीएम है। उत्तराखंड के राज्यपाल कौन है? गुरमीत सिंह, लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह जो है वो है उत्तराखंड के वर्तमान में राज्यपाल। और चार धाम परियोजना जो है ना ये थोड़ा सा याद रखना। वैसे हम लोग इतना एक्सप्लेन वाला Current Affairs नहीं बनाते फॉर द यूपीएससी, हम लोग जो है SSC वगैरह जो एक दिन के जो एग्जाम होता है ना मेजर, जो स्टैटिक्स पोर्शन वाला एग्जाम है उनको ज़्यादा कवर करते हैं, इसलिए मैं ऐसी चीज़ें नहीं बताता हूँ। तो चार धाम परियोजना ना वो उत्तराखंड में स्थित है, आपको पता होगा। और वो न सिर्फ एक टूरिज्म के लिए, इंडिया की सिक्योरिटी के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट वो सड़क रहने वाली। तो सुप्रीम कोर्ट ने इसको अभी क्लियर कर लिया है कि ये सड़क जो है इतनी ही चौड़ी रहेगी। किसी एनजीओ ने इस पर याचिका लगा दी थी इसकी चौड़ाई को कम करवाया जाए, ऐसा सब। तो ये अभी चार धाम प्रोजेक्ट को मंजूरी मिल चुकी है फाइनली सुप्रीम कोर्ट से।
जो कि अगर बात की जाए चार धामों को जोड़ेगी। चार धाम कौन से हैं? गंगोत्री, यमुनोत्री, केदारनाथ और बद्रीनाथ। ये चार धाम है, आपको थोड़ा सा याद होना चाहिए। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किसकी पुस्तक है प्राइड प्रीजुडाइस एंड पुंडिट्री प्रकाशित हुई है? और ये मैं आपको बता दूं काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है प्राइड प्रीजुडाइस एंड पुंडिट्री। ये पुस्तक अगर बात की जाए तो ये है शशि थरूर जी की, इंपॉर्टेंट है। ये इनकी ट्वेंटी थर्ड पुस्तक है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पुस्तक ये रिलीज करते हैं। 2021 की लेटेस्ट बुक है प्राइड प्रीजुडाइस एंड प्यूडिट्री। इसमें लगभग आठ या दस खंड है, अलग अलग सेक्शन है, जहाँ पर इंडियन हिस्ट्री, पॉलिटी, काफ़ी सारी बातें इसमें लिखी गई हैं। तो ये है शशि थरूर जी की latest book pride prejudice and punditry. तो पी का क्यूब ऐसे याद रख लो भाई SSC वाले तो ठीक है। प्राइड प्रीजुडाइस एंड पुंडिट्री ये शशि थरूर जी की बुक है। बस बाकी जैसे आपको याद रखता है, याद तो रखना पड़ेगा क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है। अगर बात की जाए इनकी जो है ये तेईसवीं किताब है और 2019 में इनकी एक बुक आई थी एन एरा ऑफ डार्कनेस, शायद सभी को पता होगा और एग्जाम में भी बहुत बार पूछी गई। इनके लिए इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला था 2019 में। और इनकी जो अगर बात की कुछ रिसेंट वाली बुक की अगर बात की तो 2018 में आई थी why I am a Hindu, फिर आई थी द पैराडॉक्सिकल प्राइम मिनिस्टर और एक आई थी the Hindu way and introduction to Hinduism. ये कुछ इंपॉर्टेंट बुक है। बाकी इनकी काफ़ी सारी बुक्स हैं, ठीक है ना। ऑल ओवरऑल जो टोटल ट्वेंटी थर्ड बुक है, बट ये कुछ लेटेस्ट वाली आपको जरूर से याद रखनी है। एंड आपको किन किन बुक्स के याद रखना, जैसे चेतन भगत की बुक भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, जैसे अ गर्ल इन रूम ऐसी कुछ पुस्तकें हैं। फिर फोर हंड्रेड डेज, ये इनकी बिल्कुल रिसेंट वाली बुक है, अक्टूबर में लॉन्च हुई थी फोर हंड्रेड डेज की चेतन भगत जी की। तो चेतन भगत, शशि थरूर, अरुंधति रॉय, इनकी पुस्तक जो है SSC में पूछी जाती है। वैसे मैं कोशिश करूंगा कि इन पे जो है अलग से आपको टॉपिक वाइज दे दूं लिस्ट, ताकि आप लोग याद कर पाए। Telegram पे जुड़े रहो आप लोग, मैं कुछ ना कुछ शेयर करता रहता हूँ। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस जो है ये कब मनाते हैं? काफ़ी इंटरेस्टिंग एंड कंफ्यूजिंग वाला क्वेश्चन है। यूएन अगर पूछ ले कि संयुक्त राष्ट्र संघ जो है अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस कब मनाता है, इक्कीस मई को मनाता है। बिल्कुल आपको याद रखना, दो हज़ार उन्नीस में यूएन ने इसको डिक्लेयर कर दिया था। हालांकि भारत ने ही रिक्वेस्ट भेजी थी और लेकिन यूएन ने बोला कि इक्कीस मई को हम लोग मनाएंगे अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस, क्योंकि वो समय जो है ना मई जून का, वहाँ पर चाय की जो है खेती जो है शायद उसमें जो है अगर बात की जाए तो वो काफ़ी अच्छी हो रही होती उस समय जो है चाय जो है खेतों में जो है बनकर तैयार रहती है। इस तरह से जो है ये मौसम होता है, तो उस अकॉर्डिंग इक्कीस मई चयन किया है। बाकी भारत में ये जो है ना सन दो हज़ार पाँच से ही मनाया जा रहा है डे, और ये मनाते हैं पंद्रह दिसंबर को। तो ये दोनों डे आपको कंफ्यूज नहीं होना।
यूएन पूछ ले तो तो 21 मई ही लगाना। इन दोनों में से कोई एक ही ऑप्शन में मिले आपको एग्जाम में तो फिर इन दोनों में से कोई एक लगाना जो ऑप्शन में मिले। बाकी 21 मई जो है सही रहेगा क्योंकि यूएन जो 21 मई को ही मनाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस जो ना 15 दिसंबर को भारत के अलावा काफ़ी सारे देश जो हैं, ये देश स्टार्टिंग से ही जब 2005 में नई दिल्ली से स्टार्ट हुआ था ये कार्यक्रम 15 दिसंबर को इंटरनेशनल टी डे, तो उसके बाद लगभग ये सभी देश और ये सभी चाय उत्पादन में भी प्रमुख देश हैं, चाहे वो श्रीलंका हो, नेपाल हो, Vietnam, Indonesia, Kenya, Malawi, Malaysia, Uganda, Bharat और तंजानिया। इसमें ज़्यादातर ईस्टर्न अफ्रीका के भी देश मिलेंगे आपको, केन्या मिलेगा, मलावी, युगांडा एंड तंजानिया। फिर ज़्यादातर आसियान के कंट्री इंडोनेशिया मिल जाएगा आपको, मलेशिया मिल जाएगा, वियतनाम मिलेगा और उसके अलावा जो है भारत, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका, ये सब देश है। तो यहीं पर ज़्यादातर चाय होती है। चाइना में भी काफ़ी ज़्यादा होती है, चाइना इस डे में शामिल नहीं है, बाकी चाइना भी चाय का एक मेजर जो है अगर बात की जाए एक्सपोर्टर हैं चाय का। बाकी भारत में जो 80% टी होती है उसका कंजप्शन भारत में ही हो जाता है, इसलिए भारत जो है ज़्यादा एक्सपोर्ट नहीं करता है क्योंकि कंजप्शन भी भारत में बहुत ज़्यादा है चाय की। नेक्स्ट अब आगे बढ़ते हैं। संयुक्त राष्ट्र जो है 21 मई को अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस के रूप में मनाते हैं क्योंकि अधिकांश देशों में जो है मई में चाय उत्पादन का मौसम शुरू हो जाता है। तो ये जो है मैंने आपको बात पहले भी बता ली थी। चाय को जो है वैज्ञानिक नाम पूछ ले तो कैमेलिया सिंसेसिस, ये जो है इसका साइंटिफिक नेम है कैमेलिया सिंसेसिस, थोड़ा सा आप लोग याद रख सकते हैं। और ये सेकंड जो है ड्रिंक आप लोग मान सकते हैं आफ्टर द वाटर, पानी तो सब पीते हैं, पानी के बाद सबसे ज़्यादा पिए जाने वाला जो है पदार्थ कौन सा है तो ये चाय है और भारतीयों का तो खास कर हिस्सा बन चुके हैं जीवन का। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। हाल ही में गूगल ने एक रिपोर्ट जारी की, वैसे ये हर साल ही करते हैं, ईयर इन सर्च 2021। तो 2021 की जो सर्च है ना लिस्ट, वहाँ पर सबसे ज़्यादा क्या क्वेरी सर्च हुई है, मैं आपको <laughs> बताऊं, आर्यन खान से लेकर राज कुंद्रा हर कोई जो है इस लिस्ट में शामिल रहा है। बट हमको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा ध्यान रखना, इंडिया में लिस्ट अगर बात की जाए इंडियन प्रीमियर लीग जो है ना ये टॉपर ही। बाकी ओवरऑल वर्ल्ड में भी अगर आप लोग देखेंगे ना तो इंडिया ऑस्ट्रेलिया का जो मैच था वो टॉप पे रहा था, मतलब ये जो है सर्चिंग में और भी काफ़ी सारे जो है सर्च टर्म रहे थे। बट आपको इंडिया लेवल पे इंडियन प्रीमियर लीग है, जाहिर सी बात है हर साल ये सर्च होता है और इस बार तो दो सीजन में भी हुई थी शायद, ठीक है, तो इस बार तो और भी ज़्यादा हो गया। इंडियन प्रीमियर लीग सबसे ज़्यादा, फिर कोविन, कोविड वेबसाइट का ये प्लेटफॉर्म है कोविन, ओके, ये सेकंड नंबर पर आया। फिर आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी हुआ, कहाँ पर, यूएई में, ये भी सर्च टर्म में रहा। और यूरो कप जो कि यूरोप में होता है, इस बार इटली जीता है ना, इटली इस बार जीता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कोपा अमेरिका भी इंपॉर्टेंट था, कोपा अमेरिका भी टॉप टेन की लिस्ट में, कोपा अमेरिका जीता था अर्जेंटीना ने। ये इंपॉर्टेंट टूर्नामेंट्स है जो किसने जीते हैं, तो ये अमेरिका ने जीता है और ये इटली ने जीता है। वैसे 2021 के काफ़ी सारे स्पोर्ट्स इवेंट्स हुए हैं।
बाकी आपको याद रखना टॉप पे इंडियन प्रीमियर लीग है, सेकंड पे कोविन है, बस टॉप वाला ही ज़्यादा याद रखना, और ये तो सबको याद ही है वैसे तो ज़्यादा कुछ बस क्वेश्चन मैंने बना लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, हाल ही में किसी टाइम मैगजीन द्वारा जो है एथलीट ऑफ द ईयर 2021 घोषित किया है। टाइम मैगजीन जो है ना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। टाइम मैगजीन का क्वेश्चन बन जाए और पूछ ले कि पर्सन ऑफ द ईयर 2021, यानी कि 2021 का वो महत्वपूर्ण व्यक्ति, तो, तो बिल्कुल आंख बंद करके एलोन मस्क पे क्लिक कर देना, वो बिल्कुल राइट हो गए। यहाँ पर पूछा एथलीट ऑफ द ईयर, तो ये है सिमोन बिलेस, आपको याद रखना चार टाइम्स ओलंपिक में गोल्ड मेडलिस्ट रह चुके हैं, यूएस की है ये, जिम्नास्टिक से संबंधित है, बस इतना याद रखना, यूएस की है, जिम्नास्टिक से संबंधित है। और सिमोन बिलस जिसको एथलीट ऑफ द ईयर 2021 घोषित किया है बाय द टाइम मैगजीन. बाकी नीरज चोपड़ा के बारे में आपको क्या याद रखना, सात अगस्त को इनके कारण ही जो है जेवलिन थ्रो डे मनाया जाता है, सात अगस्त को ही है ना, हाँ सात अगस्त को बिल्कुल। और इन्होंने जो है टोक्यो ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता है, बिल्कुल याद रखना। पुणे में जो एक सैन्य संस्थान का स्टेडियम है उसका नाम जो है नीरज चोपड़ा के नाम पर रख लिया गया है। वैसे मैंने बदले हुए नामों के पूरा वीडियो बना रखा है already. Next and last question, हाल ही में कैबिनेट जो, जो है सेमीकंडक्टर निर्माण परियोजना के लिए कितने हजार करोड़ की परियोजना को मंजूरी दे दी है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एक डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चन है, बट मैं आपको शॉर्ट में बताने की कोशिश करूंगा। सेवेंटी सिक्स थाउजेंड करोड़, छिहत्तर हज़ार करोड़ की पूरी परियोजना होगी। और ये ऐसा नहीं कि भाई एक टाइम पे सरकार इन्वेस्ट कर रही है यहाँ पर, नहीं है। ये जो है अगर बात की सेमी कंडक्टर के, अगर बात के मैन्युफैक्चर के लिए जो है जो भी कंपनीज इंडिया में आएगी उससे एम्प्लॉयमेंट होगा, इन सब को जो है आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। सेमी कंडक्टर निर्माण परियोजना के तहत जो है ये कैबिनेट ने अभी मंजूरी दी है। सेमी कंडक्टर क्या होता है, फोटो भी आप लोग देख पाएंगे, आप जिस फोन में वीडियो देख रहे हो ना वहां पर भी सेमीकंडक्टर लगा हुआ है। हर एक इलेक्ट्रिक डिवाइस, चाहे वो छोटा से छोटा इलेक्ट्रिक वॉच हो या बड़ा सा बड़ा कोई भी मशीन हो, वहां पर थोड़ा सा भी इलेक्ट्रिक का काम है मतलब वहां पर सेमीकंडक्टर जरूर से है, चाहे वो आपका टीवी हो, रेफ्रिजरेटर हो, मोबाइल फ़ोन हो, कुछ भी हो, मतलब हर चीज़। इवन जो है आजकल जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स है वहाँ पर तो बहुत ज़्यादा, तो इनकी डिमांड बहुत ज़्यादा, सेमीकंडक्टर की डिमांड जो है बहुत ही ज़्यादा हो रही है और आज के टाइम पे इसकी दुनिया में भारी कमी देखी जा रही है। इसी कारण से जो है कुछ इलेक्ट्रिक डिवाइसेस पे जो है इनकी प्राइजेस जो है काफ़ी अप भी हैं। इसका मेन रीज़न है सेमीकंडक्टर की कमी। और सेमीकंडक्टर की कमी क्यों है, इसका मेजर रीज़न है सेमीकंडक्टर मामले में ताइवान सबसे टॉप है। ताइवान जितना सेमीकंडक्टर जो है मैन्युफैक्चर कोई नहीं करते, यहाँ पर बड़ी बड़ी कंपनियाँ जो है सेमीकंडक्टर की वो मिलेगी आपको इन द ताइवान. और ताइवान में पिछले एक साल से काफ़ी ज़्यादा अनस्टेबिलिटी है, चाइना बार बार वहाँ पर जो है थ्रेट कर रहा है कि हम लोग आपको अटैक कर लेंगे वो सब, तो कंपनी जो है अपना मैन्युफैक्चर भी सही तरीके से नहीं करें। काफ़ी सारी कंपनियां ताइवान से बाहर भी निकलना चाहती हैं, तो भारत उनके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। और रियल में अगर गवर्नमेंट ने ऐसा कुछ कर लिया तो काफ़ी सारी कंपनी जो है इंडिया में अट्रैक्ट कर पाएगी। ताइवान के बाद इंडिया उनके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन होगा। तो ये थोड़ा सा इतना मैंने आपको समझा लिया, आई थिंक बहुत होगा। सेमीकंडक्टर आप लोग समझ गए होंगे क्या होंगे। ये एक तरह से इलेक्ट्रिक डिवाइसेस में हर चीज़ में काम आता है, जिसको कहते हैं सेमीकंडक्टर। रोड की तरह आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे, ये जो छोटे छोटे पॉइंट्स होते हैं ये होते हैं सेमीकंडक्टर्स। बाकी और डिटेल्स के लिए आप लोग यूट्यूब सर्च कर सकते हैं, ठीक है। अब ऐसा तो नहीं कि मैं एक मिनट के क्वेश्चन में आपको पूरा सेमीकंडक्टर पढ़ा लूँगा। आज का क्वेश्चन है, किस महोत्सव को यूनेस्को इंटेंजिबल हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, तो लिखिएगा कमेंट बॉक्स में। एक और क्वेश्चन मैं आपसे कर ही लेता हूँ, क्रिएटिव सिटी की लिस्ट आई थी एक, ठीक है, क्रिएटिव सिटी की लिस्ट आई थी यूनेस्को की एक दो महीने पहले, कल मैंने बताया था, उसको भी कमेंट बॉक्स में लिख डालिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। जितना आप लोग कमेंट बॉक्स में जो आंसर लिखते हैं ना, वो आपको मान लीजिए कि परमानेंटली याद हो गया। तो कमेंट जरूर कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत।